हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे civil Dimensions चैनल पर। आज का हमारा टॉपिक है kitchen counter top nosing. आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा आप kitchen counter top की nosing या एज प्रोफाइलिंग किस किस प्रकार से कर सकते हैं। देखिए, kitchen counter top में ग्रेनाइट Stone या quartz Stone का यूज़ ज़्यादातर किया जाता है और फिक्सिंग से पहले हमें डिसाइड करना होता है कि एज प्रोफाइल या nosing किस तरह से रखनी है। nosing ग्रेनाइट और क्वार्ट्स दोनों में ही की जा सकती है। nosing या एज प्रोफाइलिंग Stone टॉप को मोटा और खूबसूरत दिखाने के लिए की जाती है। किचन के लिए जो भी ग्रेनाइट या quartz Stone स्लैब आती है उनकी मोटाई लगभग 18 से 20 एम एम होती है। एक 40 एम एम थिक nosing को तैयार करने के लिए सेम थिकनेस की एक Stone पट्टी को सामने से counter top के एज पर एरालाइट या मार्बल एडहेसिव की मदद से पेस्ट किया जाता है, जिसे बाद में ग्राइंडिंग और पॉलिशिंग करके फिनिशिंग की जाती है। जैसे कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं, हमने अपनी इस रेनोवेशन साइट पर quartz Stone टॉप का यूज़ किया है। यह एक वाइट kitchen counter top है जिसकी थिकनेस 20 एम एम है। सामने से देखने पर Stone की थिकनेस 40 एम एम के आसपास दिख रही है, जिसे हमने साइड पर ही सिमिलरली Stone की एक पट्टी को चिपका कर तैयार किया है। आप जॉइंट को इस वीडियो में आसानी से देख सकते हैं। सिमिलरली आप भी अपने घर के kitchen counter top को इस प्रकार से फिनिश कर सकते हैं, या मैं जो आपको पांच ऑप्शन बताने जा रहा हूं उनमें से कोई एक ऑप्शन चूज कर सकते हैं। पहला है हाफ बुल नोज या क्वार्टर राउंड Molding, दूसरा है फुल बुल नोज या half round molding, तीसरा है फ्लैट डबल Molding, चौथा है top bevelled flat double molding, पांचवा है 45 degree mitred molding. Counter tops में क्वार्टर राउंड Molding और half round molding काफ़ी कॉमन है। ये दोनों प्रकार की Molding आपको ट्रेडिशनल kitchen counter tops में देखने को मिल जाएगी। क्वार्टर राउंड Molding और half round molding को तैयार करना बहुत आसान होता है। ग्रेनाइट या क्वार्ट्स में इसे आसानी से बनाया भी जा सकता है। जैसे कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं, kitchen counter top पर सामने से half round molding की गई है। जैसे कि मैंने आपको बताया, इस तरह की Molding काफ़ी कॉमन है और लंबे समय से की जा रही है, इसलिए मैं इस वीडियो में आपको Molding या nosing के और भी ऑप्शन बताऊंगा जिसका यूज़ आप अपने प्रोजेक्ट्स या फिर घर पर कर सकते हैं। यह जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें हमने तीन तरह के Molding के सैंपल को रेडी किया है। पहला सैंपल है फ्लैट डबल Molding. इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि दो पत्थरों को आपस में चिपकाया गया है।
जिसका जॉइंट सामने की ओर है। फिर इसकी ग्राइंडिंग और पॉलिशिंग की गई है। Molding के ऊपर वाले एज और Molding के नीचे वाले शार्प एज को भी थोड़ा सा स्मूथ किया गया है और इसी Molding का यूज़ हमने अपने इस किचन में किया है। अब देखते हैं दूसरा सैंपल, जिसका नाम है बेवल्ड फ्लैट डबल Molding. जैसे कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं, दो पत्थरों को आपस में चिपकाया गया है। इसमें दो पत्थरों के बीच का ज्वाइंट ऊपर की तरफ है और जिस जगह ज्वाइंट है वहीं से Stone को चैम्फर कर दिया है। साइड प्रोफाइल को देखकर आप समझ सकते हैं किस तरह से ये Molding या nosing तैयार की गई है। अब देखते हैं ऑप्शन थ्री। जैसे कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं, इस तरह की Molding या nosing बनाने के लिए हमने counter टॉप को Stone को 45 डिग्री पर सामने से कट किया है और सामने वाली पट्टी को भी 45 डिग्री पर कट करके आपस में चिपकाया है। इस तरह की Molding को हम माइटर्ड Molding कहते हैं। इसमें दो पत्थरों के बीच जॉइंट एकदम एज पर आता है। यह तीनों Molding या nosing डिज़ाइन कंटेम्प्रेरी और मॉडर्न डिज़ाइन हाउस में यूज़ किए जा रहे हैं और आप भी इस तरह के Molding का यूज़ अपने घर पर कर सकते हैं। इन तीनों ही Molding डिज़ाइन में कुछ पॉजिटिव और कुछ नेगेटिव पॉइंट है। पहली Molding में जॉइंट सामने से है, जो दिखने में थोड़ा ख़राब लगता है, पर जॉइंट सामने होने पर इसके जॉइंट्स में कभी मैल या डर्ट नहीं रुकेगा। दूसरे Molding में जॉइंट ऊपर की तरफ है, जिसमें मैल डर्ट आदि कुछ समय बाद रुकेगा, जो थोड़ा आपको परेशान कर सकता है। तीसरा Molding में जॉइंट कॉर्नर एज पर होगा, जिसकी फिनिश स्मूथ नहीं होगी। हाथ लगने पर वह थोड़ा अनइवन लगेगा। हालांकि एरेलाइट या एडहेसिव लगाकर ग्राइंडिंग कर एज को स्मूथ किया जा सकता है। आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं आप अपने घर या फिर ऑफिस या फिर आप अपने प्रोजेक्ट पर कौन सी Molding बनवाएंगे। होप ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching civil dimensions.